हेलो दोस्तों, ये देखिए एक microtek का kit है। तो इस kit को हम लोग इस इन्वर्टर में फिट करेंगे। ये microtek यूपीएस 860 ईबी है। तो इसमें जो kit था और इसमें जो हम लोग kit लगा रहे हैं वो लगभग सेम है। तो इसमें ज़्यादातर कुछ मॉडिफिकेशन नहीं करना पड़ेगा। तो देखिए इसके कुछ कुछ तार सब कटे हुए हैं, तो उसको हम लोग बाद में जोड़ेंगे। तो इसको मैं कनेक्शन आपको दिखा देता हूँ। ये जो दो टर्मिनल है इस हीटसिंक पे लगेंगे और जो ये रेड वाला तार है जो पॉजिटिव साइड से आ रहा है, वहाँ पे देखिए एक कनेक्टर है कंडेंसर के बगल में, उसमें लगेंगे। और जो ये इनपुट और आउटपुट के कनेक्शन है ये भी लगेंगे। तो जैसे कि इसमें दो कनेक्शन एक्स्ट्रा दिख रहे हैं, वो ज़्यादा वीए का kit जब लगेगा तब उसमें ज़्यादा लोड पे चलने के लिए ये वायर है, तो उसको हम लोग नहीं लगाएंगे। तो ये वाला है जो ट्रांसफार्मर से इनपुट होता है वही, और चार्जिंग के लिए भी इस्तेमाल होता है। तो ये जो कनेक्टर है डिस्प्ले सब सेम है। बाकी जो ये दो कनेक्टर है जो पीछे हाई और लो चार्जिंग के लिए होता है, इसको इसको अगर नहीं भी लगाते हैं तो भी चलता है, ये ऑटोमेटिकली हाई में रहता है चार्जिंग। तो देखिए इसको मैंने कनेक्शन कर दिया है और कहाँ कहाँ पे किया है उसको आप देख लीजिए। देखिए ये जो कनेक्शन है इसको हमने छोड़ दिया है क्योंकि इसके बगल में भी किसी किसी कार्ड में दो पिन होता है, उसी में एक कनेक्शन लगता है, तो उसको हमने छोड़ दिया अभी फ़िलहाल, क्योंकि इसको टेस्टिंग करेंगे कि ये kit सही है कि नहीं। अगर आप kit को रिपेयर भी करते हैं तो इस विधि से kit को चेक भी कर सकते हैं। तो पहले इन्वर्टर को बैटरी से कनेक्ट कर लेना है और जो मल्टीमीटर का प्लस वाला सिरा है वो बैटरी के पॉजिटिव में लगा देना है, क्योंकि जो हमारा हीटसिंक पे वोल्टेज आएगा वो नेगेटिव वोल्टेज आएगा। तो इन्वर्टर को जैसे ही ऑन करता हूँ, यहाँ यूपीएस आ गया है। अब हमें क्या करना है कि जो मल्टीमीटर का नेगेटिव प्रोब है वो हीटसिंक पे बारी बारी रखना है। यहाँ जो है डीसी वोल्टेज आएगा उसका हमें ध्यान रखना है। साइन वेव में जैसे कि आपका नेगेटिव और मैंने एसी वोल्टेज आता है, तो इसमें सिर्फ नेगेटिव वोल्टेज आएगा डीसी करंट। तो देखिए जब ऑफ स्थिति है तो यहाँ पे कोई वोल्टेज नहीं मिल रहा है। अगर यहाँ आपको कुछ वोल्टेज मिलता है यानी सर्किट में कुछ गड़बड़ी है, अगर उस स्थिति में पहले आप ट्रांसफार्मर का जो दोनों तार है उसको लगा लेंगे तो आपका ट्रांसफार्मर माने जो मॉसफेट है वो ख़राब हो जाएंगे, क्योंकि जो डीसी का करंट है, बैटरी का करंट बहुत ही हाई होता है, तो आपको बचने का समय नहीं देगा। तो देखिए इसको मैंने कनेक्ट कर दिया है, बैटरी से चल रहा है अभी।
तो देखिए जैसे मैं इनपुट देता हूँ 220 वोल्ट तो देखिए आउटपुट तो आ गया है और देखिए मेंस आ गया है और यहाँ चार्जिंग भी शो कर रहा है। मार्केट में जब भी हमको नया kit मिलता है तो हमें सेम kit ही लेना चाहिए। तो आपको कोई भी तार को इधर उधर कट के नहीं लगाना पड़ेगा, सेम कनेक्टर होता है सिर्फ, उसको आपको लगा देना है लाके, तो आपका इन्वर्टर रेडी हो जाएगा। नहीं तो कभी कभी microtek में अगर सुकम का kit लगाते हैं तो उसमें थोड़े बहुत चेंजेस करने पड़ते हैं। तो वीडियो यहीं तक, धन्यवाद।